नमस्कार आप देख रहे हैं नेशन वन मैं हूँ आपके साश्वता सिंग अंकडों से साफ पता चलता है कि पुलिस किस तरह से एक साल में करोडों की नशे की सामगरी बरामत करती है सरकार द्वारा इसके लिए एंटी ड्रग्स क्वाइड भी बनाये गए हैं लेकिन फिर भी मामने लगातार तेजी से बढ़ रहे हैं और अगर इसी तरह से देव वूमी में नशा खोरी बढ़ती रही तो उत्राखंड को उड़ता पंजाब बनने से कोई नहीं रोग सकता क्योंकि जिस प्रदेश के बच्चों और नौजवानों के हाथों में नशा होगा तो उस प्रदेश का भविष्य क्या होगा ये आप सोच सकते हैं वहीं इस मामले में क्या कहना है SP City शुवता चौबे का आईए जानते हैं तुरा बॉलिवोड घरता जा रहा है वहीं उत्राकंड के अगर बात करें तो उत्राकंड भी नशे के मामले कहीं न कहीं आगे बढ़ चुका है और पंजाब की तरह ही यहा पे नशापुरी देखने को मिल रही तो पुलिस प्रशाशन किस तरह से उस पे काम कर रहा है अगर देहरदून के चर्म्स में देखे तो नशा हमारे लिए बहन बड़ी चुनोती है उसको हमने चालेंज के रूप में उसको खतम करने के लिए एक चालेंज के रूप में यहां की पुलिस न उसको ले रखा है अगर आप हमारे आपड़ों पर जाएं तो लगबग अभी सेटेंबर चल रहा है हमने अगर एक्साइज आक्ट में कारवाई देखी जाए तो छेसो से जादा केसिस जो है वो हमने पंजिक्रित कर रहें सिर्फ शेहर चेतिकी में बात कर रहीं और अगर NBBS के केसिस देखे जाएं जिसमें हमने इलीगल ट्रीडिंग पर जो कारवाई की है उसमें बले ही नशीले कैप्सूल्स हो गाजा है स्मैक है चरस है इसमें लगबग हमारे डाइसों से 300 केसिस जो है वो हमने पंजिक्रित किये हैं हमारा जो में टागे होता है बिकाज देरादूर इस प्रसके बाहर सरी स्टुड़ंस लोते हैं ने विद्धारी किया है और एजूगेशन इंस्टूशन हमाने अहां बहुत है तो एक टागेट जो में होता है वो पेड़र्स का वो स्टुड़ंस होते हैं तो हमने काफी जो है पेडलर्स पे काम किया है, उनकी गिरिफतारी की है इन टरम्स ओफ इलीगल स्मगिन और उसके अलावा उनसे जो हमारे को रेफरेंस मिलता है कि उन्होंने कहां से जो बड़े ड्रग डीलर्स जहां से वो सप्लाइ लेकर आते हैं, हमने उस चेन को भी हमारे कोविट के पहले जो है वो चलते आ रहे हैं और स्टूदेंस को जरूर हमने अवेर भी करने की कोशिश की है, पेरेंस को अवेर और पॉंचिस कर रहे हैं अब हम आपके सामने उत्रखन की राजधानी दहरादून से बरामद नशे के आंकडे रखेंगे जो अगस 2019 से 30 अगस 2020 तक की हुई कारेवाही का एक ब्यॉरा है, अब तक कुल 521 मुकद में इसमें दर्ज किये गए हैं और 2,9,555.15 ग्राम नशीले पदार बरामद किये गए हैं जिसकी कीमत 6,33,87,490 रुपे हैं और इस मामले में अब तक 524 गिरफतारी हो चुकी हैं वहीं एक अक्टूबर यानि आज से नशे पर अपनी पकड बनाने के लिए और इसे खतम करने के लिए दहरादून पुलिस एक बड़ा अभियान शुरू करने जा रही है जिसका नाम है ऑपरेशन सत्य जिसमें SP क्राइम लोग जित सिंग को नौडल अधिकारी बनाया गया है और यह जो अभियान है वो चलाया जाएगा एक महीनी तक इस ऑपरेशन सत्य में क्या कुछ कहना है दहरादून के DIG अरुन मोहन जोशी का रिपोर्ट देखिए अबरेशन सत्य जो है आज यानि एक कॉप्टिवर से शुरू है तो इस ऑपरेशन में पर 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 किस तरीके से काम करेंगी और इस ऑपरेशन का नाम सत्य अभी तुरह हुए है दिखिए इसमें मेन फोकस जो हम लोग का है वो है जो भी यहाँ पर नश्रे के कारोवार में लिप्त है यूब इस तरह के अलिमेंट्स हैं जो इस तरह की अक्टिविटीज करते हैं उनकी खिलाब एक फोस कारोवार हम लोग करें और एक ऐसा महाल बने कि यहाँ पर चाहे हमारे SP Crime है उनको उसका Normal Officer बनाया गया है और एक इंस्पेक्टर है उसको और इंचार्ज भी है और हमारा फोकस यह था कि जो यहाँ पर ड्रक्स आती है जो स्मैक आ रही है कि वो बहार से supply होती है और supply chain को ब्रेक कि आ जाए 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 वहाँ पर हम लोग काम करें बीश में lockdown का phase था और उसमें तमाम चीज़ें डिफर्ट तरीके से हो रही थी अब चीज़ें थोड़ा सा Normal हो रही है तो जो अब routine policing उसको फोकस कर रहे है और यह जो pending था इसको किस काम को भी कर रहे है आज से जो operation सत्य चलाए जाए जाएगा उसमें SP Crime लोग जित सिंग को नोडल अधिकारी बनाया गया है जो इस operation की बागडोर समालेंगे आए जानते हैं कैसे विस operation के लिए काम करेंगे तो किस तरह से इस operation के लिए टीम काम करेंगी इसमें प्रते हैं को एक टीम बानते हुए इसमें हर थाने को इसमें involved किया गया है ठाने का प्रते करमचारी इसमें अपना रोल प्ले करेगा और इसमें हर वैक्ती को अपने टास्क दिया है और इसमें जनता का सहयोग एंजीयों का सहयोग और जो विसे सग्य हैं इस फिल्ड में जो काम कर रहे हैं उन सभी लोगों के सहयोग से व्यापा का भियान चलाया जा रहा है कर देखें नशे के विरूद उत्राखंड पुलिस और दहरादून पुलिस की लकातार कारवाई होती रही है इस बीच लोगडाउन के द्रिश्टिकत अन्ने कारव में बीजी होने के कारएंट थोड़ा था हमारा ध्यान इस पर से हटा था लेकिन अब फिर से इस पर हम रीफोकस कर रहे हैं उसी क्रम में इसको नए तरीके से नए तरीके से इसको सुरू किया जा रहा है बिलकुल देखे नशे से लड़ने का सबसे अच्छा संदेश तो यह है कि एजूकेशन पर बहुत द्यान दे बच्चों की उनको क्रेटिव काम में डालें उनको इंगेज रखें क्रेटिव कामों में और लाइफ में बड़े सपने अपने बच्चों को दिखाएं ताकि वो पर ऊकिशी की प्रवर्ति के और नापड़े़ों इस कड़ी में फिलालед इतना ही हम आपसे नशे की अगली कड़ी में जुडेंगे जिसमें हम आपको बताएंगे की नशा आखर किस तरह से होता है और किस तरह से ये नशा मनुष्य के शरीर पर असर करता है नेशन वन की खबरों की अपडेट के लिए आप अबारे चैनल को लाइक करें, सब्सक्राइब करें, पसंदाई वीडियो को शेर करना ना भूलें और ज्यादा जानकारी के लिए लोग इन करें www.nation1.tv पर अधिक जानकारी के लिए आप हमें ट्वेटर, फेस्बुक पर भी फॉलो कर सकते हैं तो खबरों की ज्यादा जानकारी के लिए बने रहें Nation1 के साथ